Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। आपका स्वागत करते हैं प्यारे बच्चों आपके अपने यूट्यूब चैनल SKM study पर। और यहां पे प्यारे बच्चों लेके आए हैं कक्षा बारहवीं जीव विज्ञान बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक। जैसा आपको पता होगा कि यूपी बोर्ड ने अब 20 बहुविकल्पी आपसे पूछेगा, यानी कि 70 नंबर का पेपर रहेगा, 20 नंबर आपको बहुविकल्पी पूछेगा और 50 अंक में आपका अति लघुत्तर लघुत्तर जो भी प्रश्न रहेंगे वो सब प्यारे बच्चों जुड़े रहेंगे। तो आपको अब इम्पॉर्टेंट बहुविकल्पी प्रश्न भी आपको कवर करके जाना है, क्योंकि 20 अंक का प्यारे बच्चों बहुविकल्पी ही दे दिया है। तो मॉडल पेपर जल्द ही आपको पूरा सोल्यूशन आपको मिल जाएगा इस यूट्यूब चैनल SKM study पर। तो कौन कौन से ऐसे टॉपिक है महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक से, वहाँ से आपको प्यारे बच्चों प्रश्न हर साल प्यारे बच्चों आपके बोर्ड परीक्षा में पूछ ही लिए जाते हैं। तो इसको प्यारे बच्चों आपको पढ़ के ही जाना है, क्लियर है। और अपने दोस्तों के साथ अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और प्यारे बच्चों कहीं से भी आपको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो आप लोग फटाफट कमेंट कर देंगे कि सर मुझे कहाँ से प्रॉब्लम हो रही है, ताकि मैं उसको अच्छे से आपको बता पाऊँ। तो सबसे पहला है आपका प्यारे बच्चों परागण। परागण जो है इसको आपको पढ़ लेंगे, परागण और परागण के प्रकार, परागण के प्रकार पूरा प्यारे बच्चों इसको डिटेल में पढ़ लेंगे तथा इसके लाभ और हानि को पढ़ लेंगे। लाभ और हानि भी प्यारे बच्चों आपका पूछ लिया जाता है, तो इसको आपको ज़रूर से ज़रूर आपको पढ़ लेना है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है चैप्टर टू से। क्लियर है। और दूसरा क्या है आपको, ये पहला है, दूसरा दूसरा जो टॉपिक है प्यारे बच्चों इसको आपको जरूर पढ़ना है, वो पढ़ना है लघु बीजाणु जनन। किसको पढ़ना है प्यारे बच्चों? लघु बीजाणु जनन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आपका पूछ ही लिया जाता है, लघु बीजाणु जनन और गुरु बीजाणु जनन, गुरु बीजाणु जनन। तो ये दोनों के दोनों प्यारे बच्चों बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में कहीं ना कहीं अगर आ जाएंगे तो छोड़ के तो बिल्कुल नहीं आ रहा है, बल्कि बल्कि पूरा पूरा प्यारे बच्चों करके आना है। क्लियर है। तीसरा है आपका प्यारे बच्चों नर, चैप्टर थ्री से नर जननांग, नर जननांग, नर जननांग और मादा जननांग, नर जननांग और मादा जननांग को आपको प्यारे बच्चों जरूर से जरूर पढ़ना है, ठीक है ना। इसका चित्र भी आपको क्लियर कर लेना है, क्योंकि दे देगा कि नर जननांग और मादा जननांग का चित्र सहित प्यारे बच्चों व्याख्या कीजिए, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और पूछ लिया तो आपको वहाँ पे करके ही आना है, तो इसको आपको पढ़ लेना है। और प्यारे बच्चों शुक्राणु जनन दे देता है, शुक्राणु जनन क्या है, क्या होता है, इसको आपको पढ़ लेना है। इसी में एक और टॉपिक है, वो क्या है प्यारे बच्चों, शुक्राणु जनन हर साल आते हैं। शुक्राणु जनन, शुक्राणु जनन बनाने की प्रक्रिया क्या है, यानी शुक्रजनन को परिभाषित कीजिए, शुक्राणु जनन को परिभाषित कीजिए, नामांकित चित्र से मानव में शुक्राणु जनन क्या होता है, तो मतलब किसी टाइप से आ जाएगा, तो छोड़ के नहीं आना है, इसको पूरा पूरा प्यारे बच्चों आपको करके आना है, ठीक है। तो आपको ये जो है इसको आपको जरूर से जरूर पढ़ लेना है। अगला क्या पढ़ेंगे, जनसंख्या विस्फोट। जनसंख्या विस्फोट को प्यारे बच्चों आपको जरूर पढ़ना है। जनसंख्या विस्फोट क्या है इसके बारे में पूरा आपको विस्तार से पढ़ना है, एक भी आपको छोड़ना नहीं है, बल्कि पूरा पूरा आपको करके आना है। और ये सब प्यारे बच्चों बहुत ही आपके लिए क्या है, इम्पॉर्टेंट है, तो आपको पूरा अच्छी तरीके से आपको पढ़ना है। और क्या दे देगा, और इसी से आपका दे सकता है कि जनसंख्या वृद्धि को कैसे नियंत्रण करेंगे, यानी जनसंख्या नियंत्रण, ये भी दे देगा। तो जनसंख्या विस्फोट और जनसंख्या नियंत्रण, ये दोनों में से कोई एक वहाँ पे प्यारे बच्चों आपके बोर्ड परीक्षा में आ सकता है। तो आपसे वही बस यही एक रिक्वेस्ट है कि आपको इसको ज़रूर से ज़रूर पढ़ लेना है। अगला क्या पढ़ेंगे, सातवां है चैप्टर नंबर फाइव से, वो पढ़ेंगे प्यारे बच्चों टर्नर सिंड्रोम। क्या पढ़ेंगे, टर्नर सिंड्रोम पढ़ना है। टर्नर सिंड्रोम को आपको प्यारे बच्चों जरूर से जरूर पढ़ना है और ये आपके हर साल आपकी बोर्ड परीक्षा में दे देता है। या फिर आप डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम को भी पढ़ लेंगे। क्या पढ़ लेंगे, डाउन सिंड्रोम क्या होता है, इसको भी प्यारे बच्चों आपको क्लियर करके ही जाना है बोर्ड एग्जाम देने के लिए, ठीक है। और आठवां, आठवां आपको क्या पढ़ना है, आठवां आपको क्या पढ़ना है, तो आठवां प्यारे बच्चों आपको पढ़ना है कि आपको पता होगा कि मेंडलवाद नियम, यानी कि मेंडल के नियम, मेंडल के नियम, यह सबसे महत्वपूर्ण है। तो मेंडल का नियम है, पूरा का पूरा तैयार कर लेंगे। हालांकि इस पर एक सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं और पूरा का पूरा प्यारे बच्चों आपका अच्छे से रहेगा, पूरा पूरा मैं पढ़ा दूंगा, तो टेंशन नहीं लेना है, ठीक है ना। तो मेंडल के नियम भी आपको कंप्लीट अच्छे से कर लेंगे। नौवां आपको क्या पढ़-, पढ़ना है, वो पढ़ना है आपको सहप्रभाविता या अपूर्ण प्रभाविता। क्या पढ़ना है? सहप्रभाविता, सहप्रभाविता या अपूर्ण प्रभाविता। इसको भी प्यारे बच्चों आपको अच्छे से पढ़ना है, कोई भी कहीं से भी आपको प्यारे बच्चों मिस्टेक नहीं करनी है, पूरा का पूरा आपको अच्छे से ही पढ़ना है। कहीं से भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप बस कमेंट कर दीजिएगा, मैं पूरा का पूरा आपको बता दूंगा अच्छे की अच्छे से, ठीक ना। दसवां टॉपिक क्या पढ़ना है? डीएनए और आरएनए में अंतर। क्या पढ़ेंगे? डीएनए और आरएनए में अंतर, आरएनए में अंतर, इसको प्यारे बच्चों आपको ज़रूर से ज़रूर पढ़ना है। ग्यारहवां टॉपिक जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है, अनुवांशिक कोड या जेनेटिक कोड। क्या पढ़ना है? आनुवंशिक कूट या जेनेटिक कोड, इसको आपको कंप्लीट कर लेना है। बारहवां महत्वपूर्ण टॉपिक आपको क्या पढ़ना है? डीएनए की आणविक संरचना या फिर डीएनए की संरचना की वाटसन एवं क्रिक मॉडल, ठीक है ना। क्या लिखेंगे? डीएनए की संरचना का वाटसन एवं क्रिक नियम, इसको भी आपको अच्छे से पढ़ना है। कोई भी आपका कहीं से भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा, आपको बस मेहनत करनी है ज़बरदस्त तरीके से, ठीक है ना। तो आप मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा बोर्ड एग्जाम में नंबर कैच कराने के लिए। तेरहवां सबसे इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, इंटरफेरॉन्स। क्या पढ़ेंगे? इंटरफेरॉन्स क्या होता है, ठीक है ना। इंटरफेरॉन्स आपको पढ़ लेना है। और चौदहवां एक रोग है प्यारे बच्चों, अमीबिएसिस या अमीबिक पेचिस, इसको जरूर पढ़ लेना है। क्या पढ़ेंगे? अमीबिएसिस या अमीबियम रोग, अमी सॉरी अमीबी, अमीबिक पेचिस, तो यह रोग से रिलेटेड है, तो इसको पढ़ लेना। तो ये जितने भी आपको टॉपिक दिए हैं चौदह, इसको आपको जरूर तैयार करना है। और इससे प्यारे बच्चों बोर्ड परीक्षा 2021 में 22 में जरूर से जरूर आएगा कक्षा बारहवीं जीव विज्ञान। कक्षा बारहवीं जीव विज्ञान का तैयारी करना चाहते हैं तो अपने इस SKM study को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर ले। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।